हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग का फिर से आपके अपने चैनल SADGURU HELP EDUCATION में। आज हम लोग पढ़ेंगे स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत अथवा स्वच्छ भारत अभियान पर निबंध लेखन के बारे में। तो चलिए वीडियो को देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम लोग पहले संकेत बिंदु के बारे में देखते हैं, जिसमें पहला है प्रस्तावना, दूसरा स्वच्छता के प्रकार, तीसरा है स्वच्छता के लाभ, चौथा है स्वच्छता हमारा योगदान, पांचवा है उपसंहार। जिसमें हम लोग पहला हेडिंग देंगे प्रस्तावना। निरंतर प्रयोग में आने पर या वातावरण के प्रभाव से वस्तु या स्थान मलिन होता रहता है। धूल, पानी, धूप, कूड़ा करकट की परत को साफ करना, धोना, मैल और गंदगी को हटाना ही स्वच्छता कही जाती है। अपने शरीर, वस्त्रों, घरों, गलियों, नालियों, यहाँ तक कि अपने मोहल्ले और नगरों को स्वच्छ रखना हम सभी का दायित्व है। अगला हेडिंग है स्वच्छता के प्रकार। स्वच्छता को मोटे रूप में दो प्रकार से देखा जा सकता है, व्यक्तिगत स्वच्छता और सार्वजनिक स्वच्छता। व्यक्तिगत स्वच्छता में अपने शरीर को स्नान आदि से स्वच्छ बनाना, घरों में झाड़ू पोछा लगाना, स्नान गृह तथा शौचालयों को विसंक्रामक पदार्थों द्वारा स्वच्छ रखना, घर और घर के सामने से बहने वाली नालियों की सफाई, ये सभी व्यक्तिगत स्वच्छता के अंतर्गत आते हैं। सार्वजनिक स्वच्छता में मोहल्ले और नगर की स्वच्छता आती है, जो प्रायः नगर पालिकाओं और ग्राम पंचायतों पर निर्भर रहती है। सार्वजनिक स्वच्छता भी व्यक्तिगत सहयोग के बिना पूर्ण नहीं हो सकती। अगला हेडिंग है स्वच्छता के लाभ। कहा गया है कि स्वच्छता ईश्वर को भी प्रिय है। ईश्वर का कृपा पात्र बनने की दृष्टि से ही नहीं, अपितु अपने मानव जीवन को सुखी, सुरक्षित और तनाव मुक्त बनाए रखने के लिए भी स्वच्छता आवश्यक ही नहीं, अनिवार्य है। मलिनता या गंदगी न केवल आंखों को बुरी लगती है, बल्कि इसका हमारे स्वास्थ्य से भी सीधा संबंध है। गंदगी रोगों को जन्म देती है, प्रदूषण भी की जननी है और हमारी सभ्यता की निशानी है।
अतः व्यक्तिगत और सार्वजनिक स्वच्छता बनाए रखने में योगदान करना प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। अगला हेडिंग है, स्वच्छता हमारा योगदान। स्वच्छता केवल प्रशासनिक उपायों के बलबूते नहीं चल सकती। इसमें प्रत्येक नागरिक की सक्रिय भागीदारी परम आवश्यक होती है। हम अनेक प्रकार से स्वच्छता से योगदान कर सकते हैं, जो निम्नलिखित हो सकते हैं, जैसे घर का कूड़ा कूड़ा करकट गली या सड़क पर न फेंकें, उसे सफ़ाई कर्मी के आने पर उसकी ठेल या वाहन में ही डालें। कूड़े कचरे को नालियों में न बहाएँ, इससे नालियाँ अवरुद्ध हो जाती हैं, जिससे गंदा पानी सड़कों पर बहने लगता है। अगला हेडिंग है उपसंहार। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने स्वच्छ भारत अभियान चलाया है। इसका प्रचार प्रसार मीडिया के माध्यम से निरंतर किया जा रहा है। अनेक जन प्रतिनिधि, अधिकारी, कर्मचारी, सेलिब्रिटीज़ जिसे प्रसिद्ध लोग कहते हैं, इसमें भाग ले रहे हैं। जनता को इसमें अपने स्तर से पूरा सहयोग देना चाहिए। इसके साथ गाँव में खुले में शौच करने की प्रथा को समाप्त करने के लिए लोगों को घरों में शौचालय बनवाने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। उसके लिए आर्थिक सहायता भी प्रदान की जा रही है। इस अभियानों में समाज के प्रत्येक वर्ग को पूरा सहयोग करना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। अगर आप लोगों को हिंदी से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जवाब दें। उसका जल्द से जल्द हल करके अगले वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता दिया जाएगा। धन्यवाद।